हाय दोस्तों, आज बनाने जा रहे हैं veg biryani. ये बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी, आपने ऐसे biryani कभी नहीं खाई होगी, एक बार बना के देखिए और खा के देखिए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा, बहुत ही जल्दी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं veg biryani. उसके लिए सामान ले लीजिए आप। मैंने ये सूखे मसाले लिए हैं, तेज़पत्ता, दालचीनी, दो इलायची, एक दो लौंग और प्याज एक कटा हुआ और बीन्स और मटर लिया है थोड़ा सा और पुदीने का पत्ता लिया है मैंने कट करके, दो कैरेट लिए हूँ और दो कट दो चम्मच दही ली हूँ। आपको जो सब्ज़ी पसंद हो आप ले सकते हो अपनी इच्छा अनुसार। चलिए बनाना शुरू करते हैं veg biryani. कुकर रख दे गैस पे, गर्म हो उसमें दो चम्मच घी डाल दें। देखिए घी हो गया, एक चम्मच जीरा डाल दीजिए और अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिए। चलिए अब खड़े मसाला डाल देते हैं। तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी डाल दीजिए, अच्छे से उसको फ्राई कर लीजिए। धीमे आंच पे ही मसाले को पकाइए, नहीं मसाला जल जाएगा। चलिए प्याज डाल देते हैं। मसाला हो गया है मेरा। अब प्याज को अच्छे से धीमे आंच पे फ्राई करिए जब तक ब्राउन ना हो जाए। देखिए प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। जिंजर गार्लिक का ये पेस्ट डाल दीजिए एक चम्मच और उसको भी अच्छी तरीके से मीडियम आंच पे फ्राई कर लीजिए दो से तीन मिनट। चलिए सूखे मसाले डालते हैं। मैंने धनिया पाउडर लिया है दो चम्मच, दो चम्मच धनिया पाउडर ली हूँ। अब इसमें दही डाल देते हैं। धनिया पाउडर के साथ ही दही आपको डालना है और ये इतना ध्यान रखिए कि गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखिए ताकि हमारा दही फटे ना, नहीं तो हमारा दही फट जाएगा अगर आपने हाई फ्लेम कर दिया तो। और ध्यान रखें धनिया पाउडर दही को साथ में ही डालें, इससे दही फटता नहीं है, बहुत अच्छा टेस्टी बनता है। चलिए मसाले डालते हैं। मैंने एवरेस्ट का शाही biryani मसाला लिया है, आप किसी भी ब्रांड का डाल सकते हैं। और पुदीना डाल दीजिए और भून लीजिए। अगर आपके पास नहीं है biryani पाउडर तो आप गरम मसाला डाल के बना सकते हैं, स्वाद तब भी बहुत ही अच्छा आएगा और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाएगा। मैंने ज़्यादा सामान से नहीं बनाया है, बहुत ही जल्दी बनने वाला चीज़ से बनाई हो जो आपके किचन में मिल सकता है। चलिए सब्जी डाल देते हैं। कैरेट डाल दिया है मैंने, बीन्स डाल दीजिए, मटर, जो भी सब्जी आपके पास है वो आप डाल सकते हैं और फ्राई कर लीजिए। दो मिनट चला लीजिए अच्छे से। देखिए हो गया है। मैंने चावल दो कटोरी लिया है जिसको धुल के रखी हुई थी, मैं डाल दे रही हूँ इसमें।
तो आप भी चावल अपने इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने डाल दिए चावल इसमें। चलिए चावल को भी मिला लेते हैं अच्छे से मसालों से, ताकि चावल भी अच्छे से मिल जाए। और मीडियम आंच पे ही करें आप। इस तरह से बना के देखिए, जो चीज़ मैंने डाला है और बताया है बहुत ही आसान तरीके से और जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए नमक डाल देते हैं। दो चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए, कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और मिला लीजिए अच्छी तरीके से। चलिए अब इसमें पानी डाल देते हैं। हमारा मसाला मिल गया है और पानी डाल देते हैं। मैंने तीन गिलास पानी डाला है और अच्छे से मिला लें पानी डालने के बाद। देखिए दोस्तों, मैंने हल्दी पाउडर नहीं डाला है। हल्दी पाउडर डालने से biryani का कलर अलग हो जाता है। मुझे वो कलर नहीं चाहिए, इसलिए मैंने नहीं डाला है। चलिए इसमें ढक्कन लगा के हाई फ्लेम पे रख देते हैं। एक सीटी आ जाए और फिर से खोल के देखते हैं। देखिए सीटी आ गया है। चलिए खोल के देखते हैं। गैस ऑफ़ कर दीजिए। देखते हैं हमारा चावल बना कि नहीं पका। देखिए कितना खिला खिला सा चावल पका हुआ है और कितना अच्छा कलर आया है हमारे biryani में। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए कितना अच्छा खिला खिला चावल है। देखिए अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपका biryani बहुत ही अच्छी तरीके से बनेगा। आप सुबह breakfast या नाश्ते में बना सकते हैं और खा सकते हैं। दही के साथ खाइए, बहुत ही टेस्ट आएगा। आप इसे भी खा सकते हो। आप भी इस तरह से बना के देखिए। अगर आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और इसको बना के देखिए। और एक बार दही से खाइए, बहुत ही टेस्टी आएगा। देखिए veg biryani बनके तैयार हो गया है कुछ ही मिनटों में।